Hello students, welcome to channel Maths Mint by Kamlesh. आज मैं सॉल्व करूंगा Class 10 के लिए area related to circles chapter का एक्सरसाइज 12.2 क्वेश्चन नंबर 12 एंड 14। 12 और 14 इसलिए लिया है कि ये दोनों क्वेश्चन छोटा है और 13 थोड़ा बड़ा है, तो स्पेस के ख्याल से इसको 13 को नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। आज अभी करेंगे क्वेश्चन 12 एंड 14 को, ठीक है। Ncert बुक से है। I hope you will please like and subscribe the channel. Thanks. 12 question है, to warn ships for under water rocks. Under water के अंडर में जो रॉक्स है उससे बचने के लिए a light house spreads a red colour light. एक लाइट हाउस है जो रेड कलर लाइट स्प्रेड करता है over a sector of angle 80 degree. मान लिया कि ये लाइट हाउस का पोजीशन है, ये जहाँ जीरो है, जहाँ ओ है, वो लाइट हाउस का पोजीशन है, वो स्प्रेड करता है लाइट को। जो शिप आ रहा है वाटर के अंदर वो किसी रॉक से न टकरा जाए इसके लिए, ठीक है। और ये स्प्रेड करता है, एंगल इसका क्या होता है 60 degree and distance of 16.5 kilometre. इसका डिस्टेंस कितना दूर तक जाता है तो 16.5 किलोमीटर तक ये जाता है। तो कहता है find the area of the sea over which the ships are warned. तो कितने एरिया में इस लाइट के द्वारा, लाइट हाउस के द्वारा शिप को वार्न किया जा सकता है, उस एरिया को फाइंड करना है। तो इसमें लिख देंगे let O be the position of light house. O light house का पोजीशन है। अब लिखेंगे area of the sea over which ships are warned. कितना एरिया में शिप को ये लाइट हाउस का लाइट जो है सो वार्न कर सकता है सी के अंदर, सी वाटर में, ठीक है। Equal to area of the, ये एक सेक्टर बन गया, दो रेडियस के बीच में ये क्या हो गया, एंगल ऑफ सेक्टर हो गया। ये दो रेडियस है, दो रेडियस के बीच के स्पेस को एरिया क्या कहते हैं, सेक्टर कहते हैं। तो सेक्टर का जो एरिया होगा वही इसका एरिया होगा। तो एरिया ऑफ the sector क्या हो जाएगा, O A B O, O A B O equal to इसका क्या फॉर्मूला होता है, theta by 360 degree into pi r square.
अब यहाँ क्या है, where theta is equal to angle of sector is equal to कितना है, 80 डिग्री दिया हुआ है क्वेश्चन में, 80 degree, and R is equal to radius is equal to 16.5 kilometre, ये दिया हुआ है 16.5 किलोमीटर क्वेश्चन में। तो अब इससे निकाल देंगे, ये हो जाएगा थीटा के जगह पर क्या है 80, 80 by 80 degree by 360 degree, pi के जगह पर क्वेश्चन में दिया हुआ है यूज 3.14, 3.14, आर है मेरा कितना 16.5 स्क्वायर है, तो दो बार कर देते हैं 16.5 इंटू 16.5, ठीक है। अब इससे क्या हो गया, ये जीरो कैंसिल हो गया, इससे 4 से करेंगे तो ये हो जाएगा 2, ये हो जाएगा 9, तो क्या हो गया ऊपर क्या हो गया 2 into 3.4 into 16.5 into 16.5 by 9, ठीक है। अब 2 से करेंगे तो क्या हो जाएगा 6.28, ये हो गया, ये दोनों का मल्टीप्लाई और ये दोनों का मल्टीप्लाई करते हैं तो ये होता है 272.25 बाई 9 हो गया, इक्वल टू हो जाएगा ये कितना 1709.73। ये दोनों को मल्टीप्लाई करने पर थोड़ा मल्टीप्लाई हेक्टिक है, उसको थोड़ा ध्यान से करें calculation, by 9 equal to हो गया ये 189.97 ये किलोमीटर स्क्वायर, यही इसका आंसर हो गया, ठीक है। क्वेश्चन दूसरा है, tick the correct answer, tick the correct answer in the following, ये दिया हुआ है इसमें टिक करना है। तो क्या है, area of a sector of angle P in degrees of a circle with radius R, angle of sector कितना है पी डिग्री है और रेडियस कितना है कैपिटल आर है, तो इसमें कौन सा फॉर्मूला सही होगा, ठीक है। तो लिख जानते हैं, we know that area of sector is equal to theta by 360 degree into pi r square, ये फॉर्मूला है। Where Theta is equal to angle of sector and R is equal to radius of circle. ठीक है, where theta is equal to angle of sector and R is equal to radius of circle. ये फॉर्मूला होता है सेक्टर निकालने का। इन गिवन क्वेश्चन, इस क्वेश्चन में क्या दिया हुआ है, in given question theta is equal to P and R is equal to capital R, ये क्वेश्चन में दिया हुआ है। बट अब इसमें जो भी दिया हुआ है ये P by one hundred eighty है और फार्मूला होता है मेरा क्या, थीटा बाई थ्री हंड्रेड सिक्सटी। तो थीटा की जगह पर P one by one hundred eighty हो गया, ये तो हुआ ही नहीं। पाई आर स्क्वायर है, इसमें टू पाई आर स्क्वायर डाल दिया तो ये भी नहीं हुआ। P by one hundred thirty pi r square सही है, लेकिन P बाई थ्री हंड्रेड सिक्सटी होगा, ये भी नहीं हुआ। अब ये है क्या, P बाई थ्री हंड्रेड सिक्सटी ठीक है, लेकिन यहाँ पाई आर स्क्वायर होना चाहिए, टू पाई are दे दिया है ना। अब यहाँ पी बाई सेवन ट्वेंटी है, है ना, और यहाँ है क्वेश्चन में two pi r square, question में दिया P by seven twenty by two pi r square. तो इसमें कौन सही है, तो डी सही होगा, लेकिन कैसे होगा उसको बताना होगा। But answers A B and C does not comply equal to theta by 360 degree into pi r square, इसके बराबर ये कंप्लाई नहीं करता है। Only, only answer D is equal to given formula, सिर्फ डी है इस गिवन फार्मूला के बराबर है। कैसे, तो लिखते हैं P A area is equal to P by three hundred sixty degree into pi r square. अब इसके मुताबिक क्या हो गया, पी है पाई आर स्क्वायर है तो आर कैपिटल है यहाँ, ये होना चाहिए। इसके जगह पर थीटा की जगह पर पी डाल दिया, थ्री सिक्सटी डाल दिया, पाई के जगह पर वही हो गया, आर के जगह पर आर स्क्वायर डाल दिया जो पहले से इसमें दिया हुआ है। इसमें क्या कर देंगे इसको, ये P by three hundred sixty degree into pi R square, इसको टू बाई टू से अगर ऊपर नीचे दोनों मल्टीप्लाई कर देंगे तो इसके वैल्यू में कोई चेंज नहीं आएगा। टू बाई टू से अगर ऊपर और नीचे दोनों से दो से मल्टीप्लाई कर देंगे तो इसके वैल्यू में, इसके वैल्यू में कोई चेंज नहीं आएगा, इसलिए। लेकिन ये हो गया कितना, ये हो गया P by three sixty into two seven twenty, और ये क्या हो जाएगा two pi R square, two pi R square. तो यही दिया हुआ है क्वेश्चन में, is equal to D. Hence answer D is correct. इसमें यही करना है, जब फॉर्मूला तो दिया ही हुआ है, नीचे सेवन हंड्रेड ट्वेंटी कर दिया और ऊपर टू पाई आर स्क्वायर कर दिया। क्वेश्चन में दिया हुआ है टू पाई आर स्क्वायर, तो अगर टू से ऊपर नीचे दोनों मल्टीप्लाई कर देते हैं तो एक ही इक्विवेलेंट हो गया, इसलिए इसका आंसर डी होगा। अगर ये आंसर अच्छा लगा हो तो काइंडली लाइक एंड सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा हर वीडियो आपके पास पहुंचता रहे। Thanks.